पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पड़ने पर नहीं तो हम सब्सक्राइब के साथ सथ बेल आइकन दमाना बिल्कुल से न भूलें ताकि हमारी सारी कि सारी लेटेस्ट अब्डेट्स आपको सबसे पहले मिल सकें तो चलिए बिना टाइम वेश्ट करें इस कीट को सीखते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसके अंदर हम केपो का यूज करने वाले हैं और केपो का हम यूज करेंगे फर्स ट्रेट के उपर जी हाँ जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसको फर्स ट्रेट के उपर लगा रखा है तो आप भी अपने केपो को फर्स ट्रेट के यह जो तीन chords है यह बहुत ही easy chords है और मैं अपनी पहले पुरानी वीडियो में यह बता चुका हूँ कि यह कॉर्ट है तो चली सीखते हैं पहली chord है G major की और G major को बजाने के लिए आप ऐसे जिन लोग को मालूम है कि इनकी finger position कैसे है तो आप इस वीडियो को skip कर सकते हैं और जिनको नहीं मालूम है वो इस वीडियो को continue देख सकते हैं तो G major को बजाने के लिए आपकी 1st finger होगी 3rd fret 5th string के ओपर देन आपकी 2nd finger होगी 4th fret 6th string के ओपर देन आपकी 3rd finger होगी 4th fret 2nd string के ओपर and then आपकी 4th finger होगी 4th fret 1st string के ओपर तो यह कुछ इस्तर के sound करेगी तो यह थी है हमारी G major की chord then अब चलते है हमारी next chord के तरफ जो की है C major और C major को बजाने के लिए आपकी 1st finger होगी 2nd fret 2nd string के ओपर then आपकी 2nd finger होगी 3rd fret 4th string के ओपर then आपकी 3rd finger होगी 4th fret 6th string के ओपर and then आपकी 4th finger होगी 4th fret 5th string के ओपर तो यह कुछ इस्तर के sound करेगी C major की chord and then अपनी 3rd or last chord की तरफ चलते हैं जो की है D major की chord और D major को बजाने के लिए आपकी 1st finger होगी 3rd fret 3rd string के ओपर then आपकी 2nd finger होगी 3rd fret 1st string के ओपर and then आपकी 3rd finger होगी 4th fret 2nd string के ओपर तो यह कुछ इस्तर के sound करेगी Yes, तो यह थी हमारी D major की chord तो चलिए अब इस गीत के strumming pattern की तरफ चलते हैं जो की बहुत ही easy है तो मैं आपको इसको सबसे पहले slow tempo के ओपर play करूँगा ताकि मैं चाहूँगा के आप लोग इस strumming pattern को मेरे साथ साथ play करें और for example हम इसके अंदर chord ले लेते हैं G major की जो की हमने अभी अभी सीखी So it's like down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up इसको हम और slow करेंगे So down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up So down, down, up, down, up, down, down, up, down, up हम इस tempo को increase करेंगे So down, down, up, down, up, down, down, up, down, up और increase करेंगे So ये कुछ ही सरीय साउंड करेगा So चलिए अभी इस गीत के pre-cores part की तरफ चलते हैं जिससे इस गीत की शुरुवात होती है और इस गीत की पहली लाइन है पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा जिसका नहीं हम पहली कॉर्ड लेने वाले हैं जी मेजर की So it's like पवित्र आत्मा, आँ So पवित्र आत्मा, आ के अंदर, C मेजर की कॉर्ड So G मेजर से हम C मेजर के उपर जाएंगे So पवित्र आत्मा, आँ Then second line पवित्र आत्मा So इसके अंदर, D मेजर की कॉर्ड पवित्र आत्मा, आँ यहाँ पे G मेजर की कॉर्ड So यह दो line है कुछ इस तरह की से होंगी G मेजर से स्टार्ट करेंगे पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा Right, then इसके बाद, third line Then मुझे ले चाँ यहाँ पे G मेजर को हम continue करेंगे Then येशु के चरनों में यहाँ पे C मेजर येशु के चरनों में Then पवित्र आत्मा यहाँ पे D मेजर A के उपर G मेजर की कॉर्ड So, ये पूरा प्रीकॉरस पार्ट किस तरी के साउंड करेगा? चलिए देखते हैं Slow tempo के उपर मैं बजाऊंगा तो मैं चाहूंगा कि आप लोग मेरे साथ साथ प्ले करनी कोहिश करें पवेत्र आत्मा पवेत्र आत्मा तो चलिए भी इस गीत के कोरस पार्ट की तरफ चलते हैं जिसकी पहली लाइन है सिर्फ तेरे लिये ये ये शू तेरे लिये और इसके अनदर हमüp हम स्ट lawsuit किरेंगे तो करेंगे जी मेजर की कोड्स 1 जैसे कि हमने प्री कोर पार्ट में करी थी तो सिर्फ तेरे लिये इसके बाद ये शू तेरे लिये यहां पे C major की chord, ये शु तेरे लिए। Then second line, यही same but tune फरक है, सिर्फ तेरे लिए। D major की chord, सिर्फ तेरे लिए, ये शु तेरे लिए। G major की chord, वापस से, ये शु तेरे लिए। Then third line, again, सिर्फ तेरे लिए। Same G major की chord, उसके बाद, ये शु तेरे लिए। C major, ये शु तेरे लिए। अब, मैं हाथ, यहाँ पे D major की chord, मैं हाथ उठाता, हूं के ओपर G major की chord, हूं So, ये chorus part कुछ ही सरके sound करेगा, मैं इसको भी slow tempo के पर play करूंगा, और मैं चाहूंगा कि आप लोग में साथ साथ play करें G major सिर्फ तेरे लिए, ये शु तेरे लिए। सिर्फ तेरे लिए, ये शु तेरे लिए, मैं हाथ उठाता हूं तो चलिए अभी इस गीत के वर्स पार्ट की तरफ चलते हैं, जिसकी पहली लाइन है, घुटने टिकाकर, इसके अंदर, सेम G मेजर से स्टार्ट करेंगे हम लोग, So, घुटने टिकाकर, then, सर चुकाकर, यहाँ पे C मेजर की कॉर्ड, सर चुकाकर, Then next line, हाँ तुठाता, यहाँ पे D मेजर की कॉर्ड, हाँ तुठाता, Then, तेरे लिए, वापिस से G मेजर की कॉर्ड, तेरे लिए, और यह जो वर्स है, यह हमें दो बार गाना है, So, मैं आपको एक बार, प्रॉपर तरीके से गा के बतायता हूँ, यह वर्स पार्ट कैसे हम गाएंगे, And इसके बाद, हमारा फिर से कॉरस पार्ट आजाएगा, जो की है, सिर्फ तेरे लिए, यह तेरे लिए, यह तेरे लिए, Right? And then उसके बाद, हमारा प्रीकोरस, पावित्र आत्मा, पावित्र आत्मा, पावित्र आत्मा, मुझे लेचा, यह जो के चरनों में, पावित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए, यह तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यह तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यह तेरे लिए, मैं हाथ उठाता हूँ, आत्मा, सिर्फ तेरे लिए, काफी अलफूल रहा होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो इसको लाइक करें, शेर करें, और कॉमेंट जरूर से करें, और इससे पहले कि आप पूछें, कि इस गीत का हमें कॉर्ट चार्ट कहां से मिलेगा, तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप उसको क्लिक करके, इसीली डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि हमारे वेबसाइट पर जाती है, और वेबसाइट है www.yesukikegeet.com, जि उसका सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन दमना ना बूलें, जिस समरी सारी की सारी लेटर्स अबडेट्स आपको सबसे पहले मिल सकें, तो चले मिलते हैं नेक्स वीडियो में, God bless you all, and जै मसी की!